जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10th का 90 दिन के 90 दिनों का जो टारगेट हम लोगों ने स्टार्ट किया था उसका day 7 करने वाले हैं। इसके पहले भी हमने डे 6 तक कंप्लीट कर लिया है। तो आज के day 7 में हम आपको बताएंगे कि हम लोग किस किस टॉपिक को कवर करने वाले हैं और क्या पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आता रहे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम लोग हिंदी की बात करेंगे। हिंदी में देख लीजिए, आप लोगों को पढ़ना है नेताजी का चश्मा, ठीक है। और सब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको कंप्लीट करना होगा क्वेश्चन नंबर 4, 5 और 6, ठीक है। इसके पहले भी हमने सभी सवालों को कंप्लीट कर लिया है। यदि आप पहली बार आ रहे हैं तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, ये सब सवाल आपको जो है नोट्स के रूप में आपको प्रोवाइड करवा दिया जा रहा है व्हाट्सअप चैनल पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। तो एक बार जाके आप लोग व्हाट्सअप चैनल या WhatsApp group को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको सारा अवेलेबल है। चलिए दूसरा देखते हैं हम लोग, अंग्रेजी में आपको कंप्लीट करना है two stories about flying I his first flight, ठीक है। इस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। इसमें ऑब्जेक्टिव है आपका 1 से लेकर 11 तक। अब आप कहोगे कि भैया आपने इतना कम ऑब्जेक्टिव क्यों दिया है अंग्रेजी में, तो देखो आज का अंग्रेजी इसलिए कम है क्योंकि आज का जो गणित है वो थोड़ा सा टफ होने वाला है। देखिए गणित में आपको क्या कंप्लीट करना है, वास्तविक संख्या। क्या कंप्लीट करेंगे, वास्तविक संख्या कंप्लीट करेंगे। और इसमें है आपका अपरिमेय संख्याओं का पुनर्भ्रमण। इसमें क्या है आपका क्वेश्चन नंबर 1, 3, 5 और 7 को आपको जो है रट्टाफिकेशन करना होगा, यानी आपको समझना भी होगा और आपको याद भी करना होगा। यहाँ पर समझने वाली बात है कि आपको वहाँ पर मैं 1 भी दूंगा, 2 भी दूंगा, 3 भी दूंगा, 4 भी दूंगा, 5 भी दूंगा, 6 भी दूंगा और 7 भी दूंगा। लेकिन आप जैसे क्वेश्चन नंबर 1 को याद करोगे तो क्वेश्चन नंबर 2 ऑटोमेटिक हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 3 को याद करोगे तो 4 ऑटोमेटिक हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 5 को याद करोगे तो 6 ऑटोमेटिक हो जाएगा और क्वेश्चन नंबर 7 को करना होगा, ठीक है। यानी कि कुछ सवाल जो है हूबहू होते हैं, इसीलिए हमने कहा कि आप 1 को तैयारी करो, 3 को करो, 5 को करो और 7 को करो, लेकिन मैं वहाँ पर आपको सभी का सभी प्रोवाइड करवा दूंगा। प्रैक्टिस आपको सभी करना है, ठीक है, लेकिन आपको तैयारी इन चारों का करना है। अगर अब इन चारों को याद कर लेते हो समझ करके तो बाकी का जो 2 नंबर है और 4 नंबर है और 6 नंबर है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा, क्योंकि जो 2 नंबर है वो 1 पे डिपेंड करेगा, 4 नंबर 3 पे डिपेंड करेगा और 6 नंबर 5 पे डिपेंड करेगा। बात समझ में आई? ये सभी नोट्स हमने आपको व्हाट्सअप चैनल पर डाल दिया है, ठीक है। फिर मैं बार बार कह रहा हूँ कि जो लोग अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं प्लीज़ उसको जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। चलिए देखिए यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 पे, टॉपिक नंबर 4 पे आते हैं। इसमें कह रहा है कि राजस्व रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण एक हमारा चैप्टर है और जो केमिस्ट्री का है। फिजिक्स का हमने एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया था। तो इसमें हम लोग जो है सब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे, question number 1, question number 2, question number 3, यानी कि 3 ही क्वेश्चन दिए हैं आपको। आपको जो है साइंस में 3 क्वेश्चन सब्जेक्टिव का याद करना है। बात करते हैं हम लोग सामाजिक विज्ञान की। सामाजिक विज्ञान में यूरोप का, यूरोप में राष्ट्रवाद, ठीक है, इसका हम लोगों ने सब्जेक्टिव कंप्लीट कर लिया, इसका हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव भी कंप्लीट कर लिया। अब इसका हम लोग वन लाइनर कंप्लीट करेंगे। 40 ठो वन लाइनर है, आप लोगों को याद कर लेना है। ओके, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, कमेंट किया कीजिए एंड शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों को। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.